Hello everyone, welcome to today's video. आज का ये जो वीडियो है ये आपके जो टॉपर्स होते हैं आपके एग्ज़ाम के, वो किस डिपार्टमेंट को सबसे ज़्यादा प्रीफर करते हैं इस चीज़ से रिलेटेड है। गलती से भी इस वीडियो को आप अपना प्रेफरेंस फॉर्म भरने के रिगार्ड में मत ले लीजिएगा, ठीक है। उसके लिए एक सेपरेट वीडियो आएगा जब आपका प्रेफरेंस फॉर्म आएगा। अभी तो फ़िलहाल वो बहुत दूर की चीज़ है, क्योंकि अभी तो आपका स्किल टेस्ट ही आपका संपन्न नहीं हो पाया है अभी। तो जब आपका स्किल टेस्ट हो जाएगा, प्रेफरेंस फॉर्म आएगा, तो वो भी देखा जाएगा और इंडिविजुअली उसको देखना पड़ता है। वो ऐसे किसी भी एक, एक तरीके से नहीं चीज़ें बताई जा सकती हैं उसमें। दूसरी बात यह है कि इस वीडियो में जो डिपार्टमेंट की मैंने बात की है, तो आपने जो सोच रखा होगा वो आपके लिए बेस्ट होगा, ठीक है। ये मत सोचिएगा कि जो आपने सोचा था वो मोस्ट प्रेफर्ड में है ही नहीं तो फिर मेरा डिपार्टमेंट गलत है, बिल्कुल भी नहीं। देखिए कई बार क्या होता है कि लोग अपना होम टाउन लेने के लिए ग्रेड सी तक छोड़ देते हैं, ठीक है। तो अब क्या ये चीज़ गलत है? I don't say कि ये गलत है, क्योंकि हो सकता है आपके पेरेंट्स की तबीयत ना ठीक हो या आप घर में अकेले हों सब चीज़ें संभालने के लिए। तो ऐसी कंडीशन में अगर आप होम टाउन प्रेफर करते हैं तो I don't think कि इसमें कुछ भी बुरा है। और वैसे भी अगर आपको घर में रहना अच्छा लगता है तो फिर आप होम टाउन प्रेफर करेंगे ऑब्वियसली, ठीक है। वहीं कुछ लोग होते हैं जैसे जिन्हें आईबी में काम करना भी अच्छा लगता है, जिन्हें एन आई में एन आई ए में काम करने का मन होता है, जिन्हें सी बी आई में काम करने का मन होता है, ठीक है। तो वो इंडिविजुअल अप्रोच होती है, उसमें किसी एक मत पर नहीं पहुंचा जा सकता। तो ये मत सोचिएगा कि आपने जो सोच रखा था वो मोस्ट प्रेफर्ड में नहीं है तो कोई दिक्कत की बात है, ठीक है। दूसरी बात यह है कि जो डिपार्टमेंट का आपका चयन होता है वो एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रक्रिया होती है। I think कि आपके मतलब पढ़ाई के बाद जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ होती है आपके सिलेक्शन के बाद, वो यही होती है कि आप डिपार्टमेंट का चयन कैसे कर रहे हैं, क्योंकि यही आप वो चीज़ है जो आपको तय करेगी कि आपका प्रमोशन कब होगा, ठीक है। आपका प्रमोशन स्पीडली होगा कि आपको ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो इसलिए बहुत ही सोच समझ कर ये चीज़ करनी चाहिए। लेकिन जब प्रेफरेंस फॉर्म आएगा तब उस पर भी बात करेंगे। लेकिन आज का बस वीडियो इस चीज़ पर आप केंद्रित रखिए कि जो टॉपर्स हैं वो किस डिपार्टमेंट को प्रेफर करते हैं, that's it, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर पहले डिपार्टमेंट की बात करें तो I don't think कि आपको इसका कोई इन्फॉर्मेशन देने की ज़रूरत है या कुछ बताने की ज़रूरत है। आपको पता ही होगा कि M E A most preferred department है आपका, ठीक है, इसमें कोई दो राय नहीं है। एम ई ए सबसे ज़्यादा प्रेफर किया जाने वाला डिपार्टमेंट है और इसका जो प्रेफर करने का रीज़न है वो मेनली रीज़न है फॉरेन पोस्टिंग, ठीक है। फॉरेन पोस्टिंग इसका बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव चीज़ इसे बना देती है, ये बहुत ही अट्रैक्टिव डिपार्टमेंट बना देती है। तो अब जब फॉरेन में पोस्टिंग आपकी हो जाती है तो आपके अलाउंसेज भी उसी तरीके से रहते हैं, ठीक है। अब अलाउंसेज उसी तरीके से हैं तो आपकी सैलरी भी इंक्रीज़ करेगी, ठीक है, सैलरी इंक्रीज़ करेगी। प्लस आप देखिए अब फॉरेन में पोस्टिंग है तो क्या सीधे आपको जर्मनी या यूरोप की कंट्रीज़ में भेज देंगे? बिल्कुल भी नहीं। देखिए यहाँ पर भी ग्रेड्स होती हैं ए बी सी, इस तरीके से कंट्रीज़ होती हैं। तो जब आप जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे उसी तरीके से आपको भेजेंगे। सीधे आपको एकदम इतनी अच्छी कंट्रीज़ में भेज देंगे, सिर्फ इस थॉट के साथ मत जाइए कि आपको तो सीधे अमेरिका घूमने के लिए भेज देंगे, यूएसए, ठीक है। अल्टीमेटली आपको घूमने तो नहीं जाना है, वहाँ काम करने के लिए जाना है। लेकिन ये मत सोच के रखिए आपको स्पेन घूमने को देंगे, आपको जर्मनी घूमने को देंगे, तो चलिए सीधे एम ई ए सेलेक्ट कर लेते हैं।
ठीक है। तो एम ई ए, लेकिन हाँ टॉपर्स का नो डाउट फर्स्ट प्रेफरेंस रहता है M E A. Next department की बात करें तो डी ओ पी टी, ठीक है। डी ओ पी टी को अगर हम लोग हिंदी में बोलते हैं तो केंद्रीय सचिवालय कहेंगे, ठीक है। तो केंद्रीय सचिवालय ये, ये भी बहुत ज़्यादा टॉपर्स के द्वारा सिलेक्ट किया जाने वाला, प्रेफर किया जाने वाला डिपार्टमेंट है। इसका रीज़न ये है कि मोस्ट, मोस्टली देखा गया है कि जिन लोगों को दिल्ली पोस्टिंग चाहिए रहती है, ठीक है, वो लोग इस डिपार्टमेंट को बहुत ज़्यादा प्रीफर करते हैं, क्योंकि इसमें लाइफ टाइम आपको दिल्ली में रहने को मिलता है, ठीक है। लाइफ टाइम अब आप समझ सकते हैं कि स्टेबिलिटी जिन्हें चाहिए तो उन लोगों के लिए कितना अच्छा डिपार्टमेंट है, स्पेशली फॉर गर्ल्स, ठीक है। तो उसके अलावा अगर इसकी दूसरी बात करें तो वर्क लाइफ बैलेंस बहुत अच्छा है, ठीक है। वर्क लाइफ बैलेंस बहुत ही अच्छा है, इसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। नाइन टू फाइव वाली, नाइन टू सिक्स जो भी टाइमिंग हो डिफरेंट होती है मिनिस्ट्रीज़ की, तो वहाँ पर आपको काम करने को रहता है। अच्छा, एक चीज़ और भी है कि लोग सोचते हैं कि केंद्रीय सचिवालय किसी एक मिनिस्ट्री टाइप का नाम है। देखिए, केंद्रीय सचिवालय एक पूरी बिल्डिंग है, ठीक है, उसके अंदर बहुत सारी मिनिस्ट्रीज़ आती हैं। अब आपको इस डिपार्टमेंट में सिलेक्शन के बाद आपको मिनिस्ट्री दी जाती है, लाइक आपका महिला बाल विकास मंत्रालय हो गया, ठीक है, और इस तरीके के जितने भी डिपार्टमेंट हैं, तो उसके बाद आपको मिनिस्ट्रीज़ दी जाती हैं, तो वहाँ पर आपको काम करना रहता है और बहुत ही अच्छा वर्क लाइफ बैलेंस है और अच्छा डिपार्टमेंट है, डिसेंट डिपार्टमेंट में आता है, तो काफ़ी ज़्यादा प्रेफर किया जाता है। लाइफ टाइम पोस्टिंग वाली बात मैंने आपको बता दी, और प्रमोशन एस्पेक्ट भी ठीक है। सिक्स ईयर्स में आपका डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम का वैलिडेशन होता है, उससे पहले भी आपका जो प्रमोशन है बयालीस सौ ग्रेड पे एक आपके रैंक के अकॉर्डिंग, हालांकि उसको डायरेक्ट काउंटर नहीं, काउंट नहीं किया जा सकता, लेकिन वो हो जाता है, ठीक है। तो ये डी ओ पी टी एक अच्छा डिपार्टमेंट के तौर पर रहता है और देखा गया है कि बहुत ज़्यादा टॉपर्स इसे सिलेक्ट करते हैं। अगर हम लोग तीसरे डिपार्टमेंट की बात करें तो ये है ए एफ एच क्यू, ठीक है, आर्म फोर्स हेडक्वार्टर, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस इसी को कहते हैं, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में ये आता है। अब इसमें सबसे ज़्यादा प्रेफर करने का रीज़न है वो है कैंटीन, ओके। तो कैंटीन इसमें, कैंटीन की वजह से कैंटीन का एक अच्छा खासा बेनिफिट आपको मिल जाता है, ठीक है। प्लस आपका जो मेडिकल फैसिलिटीज़ तो हालांकि आपके लिए नहीं रहेंगी, लेकिन कैंटीन का आपको मिल जाता है, और इसमें भी आपकी जो पोस्टिंग है वो दिल्ली ही रहती है, तो ये भी एक रीज़न है। दूसरा आपका प्रमोशन काफ़ी अच्छा है यहाँ पर, ठीक है, अभी तक तो काफ़ी अच्छा प्रमोशन देखा गया है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में, ठीक है, तो इस वजह से लोग लेते हैं। और यहाँ पर आपका जो चौबीस सौ के बाद आपका जो है वो सीधे छियालीस सौ होता है, ठीक है, बयालीस सौ नहीं होता है, सीधे छियालीस सौ होता है, और प्रमोशन काफ़ी अच्छा है इसमें, ठीक है। तो ए एफ एच क्यू भी हो, ए एफ एच क्यू को भी टॉपर्स के द्वारा प्रेफर करते हुए देखा गया है। अगर इसके बाद बात करें तो सबको पता है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट, ठीक है, लेकिन एक ऐसा डिपार्टमेंट जिसके ऊपर तलवार लटक रही है और कभी भी आपका प्रमोशन एक झटके में जा सकता है, ठीक है।
इसीलिए लोग अब थोड़ा सा कम प्रीफर कर रहे हैं क्योंकि उन्हें पता है कि इसमें न्यू आर आर आने वाला है, ठीक है। अब न्यू आर आर क्या होता है तो रूल्स जो रिक्रूटमेंट रूल्स होते हैं तो वो चेंज होते रहते हैं। तो सुन, अभी तक जो प्रमोशन आपका पाँच साल में हो जा रहा था, ठीक है, वो इन न्यू रूल्स के बाद टेन ईयर्स में हो जाएगा, ठीक है। और टेन ईयर्स में अगर आपका प्रमोशन हो रहा है, और ऐसा भी नहीं है जैसे कि आपने देखा डी ओ पी टी में हो गया, ठीक है, या आपका डिफेंस हो गया, ठीक है, तो जिनमें दिल्ली पोस्टिंग है, ऐसा भी नहीं है, इसमें तो एनीवेयर इन इंडिया वाला बात है, ठीक है, कि आपका कहीं भी पोस्टिंग हो सकती है। तो जब आपकी पोस्टिंग कहीं भी हो रही है तो लोग सोचते हैं कि एक ऐसे डिपार्टमेंट को हम सिलेक्ट करें जो कम से कम हमें स्टेबिलिटी दे, ठीक है। तो इसी वजह से देखने में आ रहा है कि अब इनकम टैक्स को थोड़ा सा कम प्रेफर कर रहे हैं, लेकिन हाँ फिर भी इनकम टैक्स एक डिसेंट डिपार्टमेंट है, प्रेस्टीजियस डिपार्टमेंट है, नाम की कोई कमी नहीं है, आप अच्छे से जानते हैं, ठीक है। तो लेकिन हाँ ये न्यू आर आर वाली अगर प्रॉब्लम हो गई तो इसमें प्रमोशन काफ़ी स्लो हो जाएगा, ठीक है। तो ये अपना देख लीजिएगा। बाकी डिपार्टमेंट में कोई कमी नहीं है, इंस्पेक्टर बनने का अभी तो फ़िलहाल चल रहा है, लेकिन कब कम हो जाएगा, ये कब चला जाएगा आपका, ये नहीं कहा जा सकता, ठीक है। अगर न्यू आर आर आ गया तो ये भी टेन ईयर्स के बाद ही आप एलिजिबल हो पाएंगे, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें तो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज़, इसमें भी प्रमोशन आपका बहुत फास्ट था, लेकिन फ़िलहाल के लिए आपका इसमें भी जो प्रमोशन है वो न्यू आर आर आ चुके हैं। इसका मैंने एक गजट पढ़ रहा था तो उसमें प्रमोशन स्लो हो चुका है, ठीक है। लेकिन इसमें जो आपकी पोस्टिंग है वो दिल्ली रहेगी, ठीक है। देखिए अब कुछ चीज़ें हैं, जैसे आपको डी ओ पी टी है, वहाँ पर भी आप डिप्यूटेशन पे जाते हैं दूसरी जगह, ठीक है। तो डिप्यूटेशन की बात अलग की है, लेकिन मोस्टली आपकी दिल्ली पोस्टिंग ही है, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज़ में आप सभी जानते हैं कि रेलवे के बेनिफिट्स आपको मिल जाते हैं, रेलवेज़ के बेनिफिट आपको मिल जाते हैं। बाकी प्रमोशन पहले फास्ट था, अभी स्लो है। तो ये कुछ डिपार्टमेंट्स थे जो मैंने आपको बताया कि जो toppers होते हैं आपके द्वारा प्रेफर किए जाते हैं। टॉप फाइव डिपार्टमेंट्स थे, एक बार फिर से देख लीजिए, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज़, then आपका इनकम टैक्स, इनकम टैक्स <laughs> काफ़ी अच्छा डिपार्टमेंट है, और इसके बाद A F H Q defence आपका, इसके बाद आपका डी ओ पी टी केंद्रीय सचिवालय, इसके बाद बाद का मतलब बैक में आ रहे हैं हम लोग तो एम ई ए, ठीक है। तो ये कुछ एक डिपार्टमेंट्स थे आपके। देखिए अब मैं फिर से वही बात कहूँगा, ये सिर्फ आपके toppers के द्वारा सिलेक्ट किए जाने वाले डिपार्टमेंट हैं जिन्हें वो प्रीफर करते हैं। ये ये नहीं बताते हैं कि आपको प्रेफरेंस फॉर्म किस तरीके से भरना है। जब आपका प्रेफरेंस फॉर्म आएगा तो उसको इंडिविजुअली भी देखा जाएगा कि किस बंदे की प्रायोरिटीज़ क्या हैं, उस हिसाब से उसे डिपार्टमेंट भरना होता है। तो इस चीज़ को आप प्रेफरेंस फॉर्म भरने के रिगार्ड में मत लीजिएगा। टिल then आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी तरीके के इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा क्योंकि मैं इस तरीके की वीडियो जो हैं वो लाता रहूँगा। इसके अलावा आपके जो टेलीग्राम चैनल है उसका भी लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसे ज़रूर ज्वाइन कर लें क्योंकि वहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं पोस्ट करता रहता हूँ।